मैं बिहार का एक परेशान छात्र हूँ। मेरा सिर्फ एक ही सपना है, सिर्फ एक, कि किसी तरह बिहार एसएससी सीजीएल का एग्ज़ाम निकाल लूँ। और इसके लिए मैं पटना से गया, गया से आरा, आरा से छपरा, छपरा से मुजफ्फरपुर और ना जाने कहाँ कहाँ अच्छे टीचर्स की तलाश में गया, या फिर यहीं बैठे बैठे यूट्यूब पर किसी भी टीचर से कुछ भी पढ़ लेता था। और उसके बाद नोट्स पे नोट्स, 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 खत्म ही नहीं होते, नोट्स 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 नोट्स। और फिर मुझे मिला सुपर कोचिंग, जो है one stop solution for Bihar SSC CGL exam, जहां पर आपको बिहार के अनुभवी शिक्षकों के साथ साथ मिलेंगे 1500 plus live classes, 130 plus mock test, 20 plus courses and 200 plus structure study notes. इसके साथ साथ आपको मिलेगा 50% का डिस्काउंट, जिसके लिए आपको कूपन कोड यूज करना है get B double S C.
Hello everyone, this is Jyotsna Tiwari and welcome to super coaching Bihar by Testbook YouTube channel. जी हाँ बच्चा, स्वागत है आप सभी का super coaching Bihar by Testbook YouTube channel पर, जहां पर मैं ज्योत्सना तिवारी आपकी करंट अफेयर फैकल्टी आप सभी का स्वागत करती हूं आज के इस बेहतरीन सेशन में। तो सारे के सारे बच्चे एक बार जल्दी जल्दी से सेशन को ज्वाइन कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्त, कलीग, रिलेटिव, रिश्तेदार, नातेदार, भाई जो कोई भी है, सभी के साथ इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि जितने ज़्यादा लोग होंगे उतना ही बेहतरीन, उतना ही ज़बरदस्त ये सेशन आप सभी के लिए बनने वाला है। तो बिल्कुल बच्चा याद रखना कि जितने ज़्यादा लोग होंगे उतना ही बेहतरीन ये सेशन होगा। तो सारे के सारे बच्चे एक बार बढ़िया तरीके से सेशन को ज्वाइन कर लो, ठीक है। Rahul ji very good morning, Rahul प्रणाम very good morning, Abhijeet ji very good morning, Radha Rani Radhe Radhe, Rahul ma'am like and share कर दिया है, वेरी गुड वेरी गुड। तो सभी चलिए, सभी को हाय, सभी को हेलो, सभी को गुड मॉर्निंग। तो सारे के सारे बच्चे एक बार जल्दी जल्दी से सेशन को सभी के साथ शेयर कर देंगे और उसके बाद हम डिस्कस करेंगे आज का ये सेशन, ठीक है। तो समय हो चुका है भाई, फटाफट से लाइव आ जाओ सारे के सारे बच्चे, समय हो चुका है और जल्दी से आ जाइए लाइव, because ये देखो जल्दी से लाइव आ जाइए। Rajnandini very good morning, Radha Rani very good morning, सभी को हाय, सभी को हेलो, सभी को गुड मॉर्निंग। तो आज का मॉर्निंग डोज आप सभी के सामने आ चुका है। जी हाँ, आज का मॉर्निंग डोज आप सभी के सामने आ चुका है। तो बढ़िया तरीके से एक बार सारे के सारे बच्चे सेशन को कर देंगे शेयर, है ना, बढ़िया तरीके से एक बार very very good morning Radha Rani, है ना। सारे के सारे बच्चे, पूरी की पूरी बच्चा पार्टी एक बार बढ़िया तरीके से सेशन को शेयर कर देगी। एक मिनट का समय दो ताकि आप सभी के साथ मैं भी इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर दूं भाई, शेयर कर दूं, है ना। एक मिनट का समय दीजिएगा ताकि आप सभी के साथ मैं भी इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दूं मैं।
जल्दी जल्दी से बच्चा पार्टी भाई लाइव आ जाओ, दौड़ते भागते। कैसे ना आना है भैया लाइव, दौड़ते भागते लाइव आना है, समझ रहे हो कि नहीं? दौड़ते भागते लाइव आना है। तो सारे के सारे बच्चे बप्पा रे बप्पा मॉर्निंग डोज मैम, हाँ मॉर्निंग डोज, सारे डोज मिलेंगे यहाँ पे, मॉर्निंग डोज, इवनिंग डोज, हर प्रकार का डोज मिलेगा। तो चलो जल्दी से बच्चा लाइव आ जाओ, सारे के सारे बच्चा एक बार जल्दी जल्दी से लाइव आ जाइए। बढ़िया तरीके से सेशन को शेयर कर दीजिएगा, बढ़िया तरीके से काव करना है भैया, सेशन शेयर करना है बढ़िया तरीके से। तो उसके बाद डिस्कस करेंगे आज का ये सेशन। एक मिनट का समय देना, अपन बड़े लेवल पे इसका डिस्कस शेयर, शेयर कर देते हैं इसको बड़े लेवल पे, है ना। एक मिनट का समय दीजिएगा बच्चा पार्टी, एक बार इसको बढ़िया बड़े लेवल पे क्या कर देते हैं, शेयर कर देते हैं, ठीक है। तो भैया जल्दी जल्दी से आए जाओ लाइव और उतना ही बढ़िया तरीके से कर दो सेशन को शेयर, है ना। सारे के सारे बच्चे बढ़िया तरीके से लाइव आ जाइए, बढ़िया तरीके से सेशन को क्या करना है भैया, शेयर करना है बचवा, शेयर करना है जल्दी जल्दी से बच्चा पार्टी, फटाफट बिना समय गवाए हुए। ओके मैडम, बिल्कुल ओके जी, राजनंदिनी सब ओके भाई, सब ओके बनी। चलो एक बार सभी को सेशन शेयर कर दो, ठीक है। <clears throat> चलो तो सारे के सारे बच्चे एक बार बढ़िया तरीके से बचवा सेशन को कह दो शेयर, और उसके बाद हम डिस्कस करेंगे आज का ये सेशन जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी और बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। चलो एक मिनट का समय देना, मैं इसको क्या कर देती हूँ, मैं भी शेयर कर देती हूँ भैया, सिर्फ आपके लिंक नहीं है, हमारे भी लिंक होते हैं, है ना। सिर्फ आपके लिंक नहीं होते, हमारे भी लिंक होते हैं ना, और हम उन लिंक पे कर देते हैं शेयर। जल्दी से आ जाओ भाई लाइव, ठीक है, जल्दी से लाइव आ जाओ बचवा, और एक बार बढ़िया तरीके से सेशन को कर दो शेयर। चलो बढ़िया तरीके से शेयर कर दो। संजीत जी दौड़ते भागते आ गए मैम, प्रणाम प्रणाम संजीत जी प्रणाम। कैसन बनी आशु, जय माता दी। Ruchi ji very good morning, सभी को हाय, सभी को हेलो, सभी को गुड मॉर्निंग। एक बार सारे के सारे बच्चा सेशन को शेयर कर दो भाई, एक बार सारे के सारे बच्चे सेशन को क्या करना है, शेयर करना है, ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है, ठीक है। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे आज का ये सेशन। क्लियर है ना सभी को? क्लियर है, बिल्कुल ही क्लियर होगा भाई, बिल्कुल ही क्लियर होगा। चलो तो एक बार बढ़िया तरीके से सेशन को शेयर कर दो सारे के सारे बच्चा पार्टी, ठीक है। चलो तो हमारी शेयरिंग केयरिंग हो चुकी है, बढ़ते हैं सेशन की तरफ, देखते हैं क्या कुछ नया है। तो Bihar Civil Court, BSSC CGL दोनों के लिए करंट अफेयर की daily current affair class है। इवन आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करो भैया, करंट अफेयर तो सब में आता है। तो जिद सिलेक्शन की अब याचना नहीं, रण होगा। तो देखो आप सभी के लिए एक बहुत ही बेहतरीन सेल आई है, विजयी भवा सेल है ना, जिससे आपकी विजय होगी। दौड़ते भागते आ गए, चलो बहुत ही बढ़िया है। तो हम, हम भी दौड़ते भागते आए हैं, आंखें, मेरी नशीली आंखें आपको बता रही होंगी कि कितनी नींद भरी है इनमें और कैसे दौड़ते भागते आए हैं। <laughs> चलो तो बिहार गवर्नमेंट जॉब की बात करेंगे हम। तो देखिएगा आप सभी के लिए कोर्स आया है छः सौ सैंतीस रुपये का महीने का कोर्स है। आप इस कोर्स को लोगे, अगर आप बिहार गवर्नमेंट एग्जाम का कोर्स लेते हो इसका सब्सक्रिप्शन, तो आपके सारे बिहार के एग्जाम इसमें कवर हो जाएंगे। साथ ही मिलेगा एक free mock test, sorry free test book pass मिलेगा, जिसमें खूब सारे खूब सारे मॉक टेस्ट होंगे, है ना। ऐसा एक फ्री टेस्ट बुक पास मिलेगा और साथ ही क्लासेस भी मिलेंगी। लेकिन इतना कुछ कब मिलेगा? जब आप JYOT कोड का यूज़ करोगे तो। इतना कुछ कब मिलेगा? जब JYOT कोड का यूज़ करोगे। तो कोड का यूज़ करना बिल्कुल मत भूलो। और अगर इंडिविजुअल कोर्स लेना चाहते हो तो बिहार पुलिस का कोर्स अवेलेबल है, BSSC CGL का कोर्स अवेलेबल है, ठीक है, Bihar Civil Court का कोर्स अवेलेबल है। सारे कोर्सेज हैं अलग अलग, आप इंडिविजुअल कोर्स भी ले सकते हैं, वो और कम का है, वो पाँच सौ चार रुपये का है। हिसाब लगाओ छः महीने का, तो महीने का लगभग चौरासी रुपये पड़ेगा बस, है ना। इतना तो तुम खाने पीने में उड़ा देते होगे, खाने में भी और पीने में भी उड़ाते होगे, ठीक है। चलो तो करना क्या है, और साथ ही मिलेगा टेक्स्ट बुक का पास। लेकिन ये सब कब मिलेगा? तो JYOT कोड का यूज करो। देखो अगर आपके, मैं आपको एक टारगेट देती हूँ, ठीक है, आपके आसपास अगर कोई भी है, भाई है, बहन है, रिश्तेदार है, नातेदार हैं, दोस्त भाई हैं, कोई भी है, और वो बस मुंह से उसके निकलना चाहिए, उसके मुंह से निकले ना, यार सोच रहा हूँ कि एक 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 कोर्स ले लूँ, बढ़िया तरीके से तैयारी करनी है। बोलो भाई तू इधर आ, पकड़ पकड़ो उसको, भाई हो बहन हो, भाई तू इधर आ, बहन तू इधर आ, उसको बोल लॉग इन कर, अभी लॉग इन कर, ठीक है, टेक्स्ट बुक पे उसको लॉग इन करवाओ, कोर्स दिलवाओ, इतना सस्ता, वो भी आपको पता है दुआएं देगा, हाय राम इतना सस्ता कोर्स दिलवा दिया, ऑफलाइन में तो हजारों रुपए पे करने पड़ जाते हैं, दिलवाओ। लेकिन बोलो भाई कंडीशन तो एक ही होगी, तू भाई ऐसे बोलना, तू भाई है ना मेरा, इस कोड को यूज कर ले JYOT, और यहीं से मिलेंगी चीजें। JYOT कोड को यूज कर ले। और ये सेल केवल आज के लिए, कल थी और आज है, आज 12 बजे से पहले, ये 12 बजे आपकी ये सेल खत्म हो जाएगी। तो जिनको भी कोर्स ले रहे हैं भैया 12 बजे तक ले लो, मुझे नहीं लगता इससे बेहतर ऑफर मिलेगा। 12 बजे तक कोर्स ले लो, JYOT कोड का यूज करो और चिल करो, है ना। चलो और बढ़िया तरीके से कोर्स ले लो। अच्छा कोर्स में क्या क्या मिलेगा आपको, क्यों लेना चाहिए, तो देखो one stop solutions for all needs of BSSC CGL aspirant, L'Oreal का ऐड आता है ना, फाइव प्रॉब्लम वन सोल्यूशन, वैसे सारी प्रॉब्लम मैं भी यूज़ करती हूँ क्योंकि लॉरियल, ठीक है, अपने सुंदर बालों में। चलो तो क्या करना है, फाइव प्रॉब्लम वन सोल्यूशन, तो सारी प्रॉब्लम्स का एक ही सोल्यूशन है भैया, कोड को यूज़ करो, ठीक है, बढ़िया से कोर्स लो। बीस से भी ज़्यादा वीडियो कोर्सेज मिलेंगे, एक सौ तीस से भी ज़्यादा मॉक टेस्ट, इतने मॉक टेस्ट कर लोगे खोपड़ी में छेद कर दोगे, ठीक है, पेपर की दो सौ से भी ज़्यादा स्टडी नोट्स मिलेंगे और पंद्रह सौ से भी ज़्यादा मिलेगी डेली लाइव क्लासेस, ठीक है, इतना कुछ आपको मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। तो भैया कोर्स लो, ये हमारे सुपर टीचर्स हम सब मिल करके आपको बढ़िया तरीके से तैयारी करवाएंगे। चला ठीक बनी कि नहीं, चलो आगे बढ़ जाएं। एक बार देखो कमेंट देख लेते हैं, कमेंट बॉक्स का रुझान कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो राधा रानी राधे राधे।
Rajnandini good morning, Ruchi ji good morning, Sanjeet ji दौड़ते दौड़ते आगे, बहुत ही बढ़िया। Ruchi ji very very good morning सभी को। अरे आप आशु को कर रही थी, मैं तो अपने आप को समझ रही, चलो ठीक है, मुझे तो कर चुकी आप। आईफोन मिलेगा मैम? हाँ यही वाला दे दूंगी, ये देखो ये मेरा आईफोन है, यही वाला दे देती हूँ आपको, है ना, यही ले लेना नलायको, आईफोन चाहिए तुम्हें। चलो आ, क्या है आ, क्या है, हाँ ऐसा मिलेगा, हाँ घूमने का पास भी, हाँ बिल्कुल बिल्कुल घूमने का पास, ज्योत्सना मैडम के साथ ट्रिप मिलने वाली है आपको, है ना, मजे करना बढ़िया, घूमते फिरते हैं। मैं भी बहुत टाइम से कहीं घूमने नहीं गई यार, मेरी ज़िंदगी इतनी ख़राब हो चुकी है ना, सीरियसली बता रही हूँ। घूमना फिरना तो जीवन, लोग बोलते अरे यार तुम तो मुंबई में रह रही हो, तुम्हें तो घूमना चाहिए इतना कुछ, काय का घूमना, ठीक है, क्या ही बताऊँ मैं। तो चलो स्टार्ट कीजिए मैम, बिल्कुल स्टार्ट करते हैं। राधा रानी सुंदर बाल मैम की सोए सुनहरे बाल, हाँ चलो तो बढ़ते हैं करंट अफेयर बाय ज्योत्सना तिवारी, यानी कि मेरे द्वारा शुरुआत करेंगे पॉजिटिव थॉट, एक अच्छी सोच के साथ, क्योंकि शुरुआत जब पॉजिटिव थॉट के साथ होती है तो आपका दिन बहुत अच्छा गुजरता है। लिखा है संघर्ष में आदमी अकेला होता है, सफलता में दुनिया उसके साथ होती है, जिस जिस पर ये जग हंसा है उस उसने इतिहास रचा है। याद रखना, देखो जब भी आप अपने स्ट्रगल दौर में होगे आप हमेशा अकेला पाओगे खुद को, लोग लोगों को मतलब नहीं होता, बोलते हैं अरे यार ये तो उसके पास तो नौकरी नहीं है, हटाओ। लेकिन ये वही लोग आपके पास खड़े होंगे आके और आप इनसे कांटेक्ट नहीं करोगे, ये तो भी दुनिया को बताएंगे यार वो मेरा दोस्त है। ऐसा कब होगा? जब आप सक्सेस होंगे। और याद रखना अंधेरे में तो आपकी परछाई भी आपका साथ छोड़ देती है, तो मुसीबत में तो नो डाउट कोई साथ नहीं होता। संघर्ष में हमेशा आदमी अकेला होता है और सफलता में दुनिया उसके साथ होती है, है ना। चलो तो बढ़ेंगे इसी के साथ। ओके थैंक यू मैम, आपका दिल बहुत बड़ा बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है। चलिए मैम घूम के आते हैं। अरे बिल्कुल बिल्कुल, पहले पहले पास दिलवा दो तभी तो घूमने चलेंगे। पहले पास दिलवा दो रुचि कुमार, रुचि जी, रुचि कुमारी जी, लोगों को पहले पास दिलवाइए तभी तो घूमने चलेंगे। चलो तो देखिएगा करंट अफेयर फैकल्टी में हूँ, ये सारे एग्जाम्स क्वालिफाई किए, हल्के में लेते हो यार तुम लोग, ठीक है। ज्योत्सना तिवारी मेरा नाम है। तो चलो बढ़ते हैं। तो देखिएगा डेली करंट अफेयर की एक क्लास है, crack the exam for all competitive exam, है ना। और चलो ये रहा आज का पहला तड़कता भड़कता क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, है ना। तो चलो भैया पेन का कलर बदल लेते हैं पहले। तो पेन का कलर ई कौन सा ले ले, रेड ले लें, चलेगा ना रेड? हाँ चल जाएगा, ठीक है, रेड चल जाएगा। चलो तो आज का पहला क्वेश्चन है कि भाई 14 अक्टूबर 2022 की बात है, कुछ ज्यादा ही मोटा पेन हो गया, इसको थोड़ा सा पतला कर लेते हैं ना। तो बात है भाई 14 अक्टूबर 2022 को जारी 2022 की ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट में भारत की रैंक क्या रही है। 14 अक्टूबर 2022 को ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट जारी हुई, इसमें भारत की रैंक क्या है? 102, 107, 110 या 115, जल्दी बताओ आंसर क्या हो जाएगा। रुचि कुमारी को तो मैम कुमारी बना दिए। अरे भैया होती है गलती, होती है ना इंसान से, गलती होती है इंसान से। चलो केजीएफ भी आए हैं, गजब, गुड मॉर्निंग केजीएफ जी। अमरदीप आईफोन के लिए मैम अकाउंट में रुपया डाल देंगी, दिवाली गिफ्ट खरीद लेना। हाँ हाँ सही कह रहे हो, सही कह रहे हो। अकाउंट वो है ना, आईफोन के लिए रुपया आपके अकाउंट में पड़ जाएगा, दिवाली पे गिफ्ट खरीद लेना, दिक्कत क्या है। चलो सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को गुड मॉर्निंग। और ले लाइन से बच्चों का आंसर आना शुरू हो गया कि मैम जो इंडिया है उसकी 107 रैंक है। तो मैं तो नहीं मानती, मैं नहीं मानती, देखती हूँ कि मेजॉरिटी किसके साथ है, ठीक है। हम तो ना माने, हम पहले ही देखेंगे कि भैया मेजॉरिटी जो है वो किसके साथ है। मेजॉरिटी जिसके साथ होगी हम उसका आंसर क्या मानेंगे, सही मानेंगे उसका आंसर, है ना। तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स में चलो तो बिल्कुल ही सही बोल रहे हो, बिल्कुल ही सही है। तो आंसर हो जाएगा 107, बिल्कुल सही 107। तो 14 अक्टूबर 2022 को जारी 2022 की ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट में भारत की जो रैंक रही है वो कितनी रही है, 107 रैंक पे था इंडिया। इंडिया की रैंक क्या थी, 107। भूखे ही मर रहे हैं यहाँ पे अभी भी सब, है ना। 107 रैंक थी इंडिया की। चलो आगे देखो इसके बारे में और डिटेल दिखते हैं, ठीक है। 107 रैंक किसकी थी, इंडिया की थी। बाकी कंट्री की टॉप 3 या टॉप 5 कंट्री कौन सी थी ये हम देख लेते हैं कि टॉप 3 टॉप 5 कंट्री कौन सी थी, ठीक है। तो भारत का 107वां स्थान था। 2021 की अगर मैं बात करूं तो ये तो 2022 में था, लेकिन अगर मैं बात करूं कि 2021 में तो 116वां स्थान था, है ना। 2021 में भारत का 116वां स्थान था, 2022 में 107वां स्थान हुआ है ना। 2022 में 107वां बता गया, लेकिन वास्तव में ऐसा है नहीं। हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो, बिल्कुल सही कह रहे हो संजीत, वास्तव में ऐसा है नहीं। भुखमरी और बुरी हालत में हमारे इंडिया में, नो डाउट। चलो उसके बाद अपने थोड़े पड़ोसी देशों को देख लेते हैं ना, पड़ोसी देश को, दुश्मन देशों को, सबको देख लेते हैं। तो शुरुआत करेंगे पाकिस्तान से। पड़ोसी देश की अगर मैं बात करूं तो पाकिस्तान की रैंक क्या रही है, ये सब आ सकता है पेपर में ना। पड़ोसी देश पाकिस्तान से कुछ ज़्यादा ही प्यार है तो इनके बारे में पूछ सकते हैं। तो पाकिस्तान जो है वो 99 स्थान पे, भाई ये तो हमसे भी अच्छी कंडीशन पे है, सीरियसली ये तो हमसे भी अच्छी कंडीशन पे है यार, हमें तो शर्म आनी चाहिए। पाकिस्तान की पोजीशन 99 है, नेपाल 81वें स्थान पर है। नेपाल की पोजीशन क्या है, नेपाला कर दिया मैंने, है ना। मैं मेरे को लग रहा है मैं सुबह सुबह भांग खा के आई हूँ आज, मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है, ठीक है, है ना। कुमारी को कुमार बना रही हूँ, नेपाली नेपाल को नेपाला बना रही हूँ, हो रहा है मेरे साथ आज कुछ तो हो रहा है। चलो एनीवेज आंसर नेपाल की 81 रैंक है, है ना। नेपाल की रैंक क्या है, 81 है, 81st रैंक है नेपाल की। चलो अभिजीत जी पी के 99, वेरी गुड। चलो तो 2021 में 116वीं रैंक थी इंडिया की। पाकिस्तान की रैंक अभी जो है 99 है, नेपाल की रैंक जो है वो 81 है, ठीक है। उसके बाद बांग्लादेश देख लो, ये तीन काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं ना। बांग्लादेश की मैं बात करूं तो बांग्लादेश की रैंक क्या हो जाएगी भाई, बांग्लादेश की रैंक क्या हो जाएगी, 84 रैंक हो जाएगी, एट्टी फोर्थ।
बांग्लादेश की रैंक क्या है भाई? चौरासी, एट्टी फोर्थ रैंक पे बांग्लादेश है। क्लियर बानी कि नहीं? एक बात क्लियर बानी, बिल्कुल ठीक है, ठीक है। तो चौरासी रैंक पे क्या है? बांग्लादेश है, ये तो बात हुई, ठीक है। आगे बताऊं तो देखो एक सौ छत्तीस, सॉरी एक सौ, हाँ एक सौ छत्तीस देखो देशों का कुल ये क्या हुआ था, मूल्यांकन हुआ था एक सौ छत्तीस देशों का, जिसमें इंडिया की रैंक एक सौ सातवीं है, ठीक है, जिसमें इंडिया की रैंक क्या है, एक सौ सातवीं है। भांग कौन खाता है मैम? भांग तो पिया जाता है ना, अरे खाई भी जाती है, खाई भी जाती है, पी बस नहीं जाती है, खाई भी जाती है। कैसी बातें कर रहे हो यार तुम लोग, इतने तो सीधे नहीं हो जितने बन रहे हो, ठीक है। चलो आगे बात करें अगर, ठीक है, अगर मैं बताऊं कि भाई टॉप पर कौन कौन से देश, हाँ सबसे बड़ी चीज ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट को जारी कौन करता है, है ना। अगर मैं बात करूं कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट को जारी कौन करता है, concern world wide for wealth hunger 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 life, concern Hindi में लिख दूं क्या, इंग्लिश में ये सही लगेगा, कंसर्न वर्ल्ड वाइड है ना, वर्ल्ड वाइड है, अरे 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 वर्ल्ड वाइड है ना, बात हो रही है, इसको मिटाना ही पड़ेगा है ना। चलो ठीक है, तो देखिएगा बात हो रही है कंसर्न वर्ल्ड वाइड है ना, बात क्या हो रही है, बात हो रही है concern world wide for well वेल्थुगर हिल्फ, वेलुंथगर हिल्फ फॉर, इसको हिंदी में लिख देती हूँ, वेलुंथगर हिल्फ, ये जो है ये संस्था है जो कि रिपोर्ट जारी करती है, ये जो संस्था है ये एक रिपोर्ट जारी करती है, और कौन सी जारी करती है, यही जिसके बारे में पढ़ रहे हो, वर्ल्ड हंगर इंडेक्स है ना, वर्ल्ड हंगर इंडेक्स, इसको कौन जारी करता है भाई, तो वर्ल्ड हंगर इंडेक्स को जारी कौन करता है। पेपर में अगर क्वेश्चन आता है भाई, हाल ही में वर्ल्ड हंगर इंडेक्स की रिपोर्ट आई है जिसमें भारत की रैंक एक सौ सात रही है, इस रिपोर्ट को जारी कौन करता है, तो याद रखना concern world wide for Welthungerhilfe ये जारी करता है इस रिपोर्ट को। अगर टॉप पर कौन कौन से देश थे तो देख लो, अगर मैं बता दूं भाई कि यहाँ पर टॉप पर कौन कौन से देश थे, पेन का कलर बदल दूं, बदल देती हूँ है ना। तो अगर मैं बताऊं कि टॉप पर कौन सी कंट्री थी टॉप पर, तो फर्स्ट पे तो भाई कौन था, चाइना था, है ना, है ना, फर्स्ट पे चाइना। कहाँ से भुखमरी आएगी यहाँ पे, कीड़े मकोड़े झींगा, ठीक है, चमगादड़, सब तो इनको खाना होता तो भूखे मरेंगे कैसे ये, ठीक है, दुनिया में जो बना होगा वो सब ये खा लेंगे चाइनीज, तो भूखे मरेंगे कैसे, तो कहाँ से आएगी ऐसी रिपोर्ट, ठीक है, जब भूखे ही नहीं मरेंगे, इनको सब चाहिए, कोरोना भी उसी के चक्कर में हो गया, चमगादड़ खाने का शौक था इनको, ठीक है, तो कहाँ से मरेंगे यहाँ के लोग भूखे, बताओ, सिंपल सी बात है, कॉमन सेंस है, ठीक है, कॉमन सेंस है।
हम दो हमारे दो की नीति अपनाना पड़ेगा मैम, बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है भाई, बहुत ही ज़रूरी है। चलो तो फर्स्ट पर कौन रहा है? चाइना रहा है। फर्स्ट पर कौन रहा है? चाइना। सेकंड पे था हंगरी, है ना। सेकंड पोजीशन किसकी रही? हंगरी। इसके तो नाम में ही हंगरी है, ठीक है, इसके तो नाम में ही हंगरी है, ठीक है। तो नाम में जब हंगरी है तो भैया ये लोग भूखे नहीं रहते होंगे, इनके नाम में ही हंगरी है तो ये भूखे नहीं रहते होंगे। तीसरी पोजीशन पे कौन है? थर्ड पोजीशन किसकी है? तो थर्ड पोजीशन पे मॉन्टेनेग्रो, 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 इसकी पोजीशन क्या है? थर्ड है। मॉन्टेनेग्रो की पोजीशन क्या है? थर्ड पोजीशन पे है। टॉप फाइव देख लो, जरूरी है, ठीक है। थर्ड पोजीशन पे अगर मैं बोलूँ कि फोर्थ पोजीशन किसकी है, तो फोर्थ पोजीशन है उज़्बेकिस्तान की, उज़्बेकिस्तान है ना, उज़्बेकिस्तान की पोजीशन क्या है? फोर्थ पोजीशन पे आपका उज़्बेकिस्तान है। And last but not the least Russia जो है आपका, उसकी फिफ्थ पोजीशन है। रशिया की पोजीशन क्या है? फिफ्थ है। अब देखो अगर पेपर में अगर क्या क्वेश्चन आएगा, है ना, ये एक ऐसा सवाल है जो आएगा ही आएगा आपके पेपर में। तो अगर आपसे भारत की रैंक जो पूछा वो तो 107 है, अगर वो भारत की रैंक ना पूछ करके आपसे ये पूछ ले कि टॉप थ्री में कौन से देश है निम्नलिखित में से या कौन से, तो याद रखना चाइना सब खा लेता है, इसलिए वो कभी भूखा नहीं मरेगा। ऐसे याद करना, ये एक तरीका बता रही हूँ आपको याद करने का कि चाइना जो है उसको जो मिलता है हाड़ मांस, ठीक है, कीड़े मकोड़े, वो इंसान भी खा जाए, वो दिन दूर नहीं जब वो इंसान भी खाने शुरू कर देगा, ठीक है। तो इसलिए चाइना टॉप पर होगा। सेकंड पे नाम में ही हंगरी है, हंगर इंडेक्स और हंगरी लोग होते हैं यहाँ के, तो सेकंड पे आपका क्या हो जाएगा? हंगरी हो जाएगा, ठीक है। थर्ड आपको रटना पड़ेगा मॉन्टेनेग्रो, ठीक है, थर्ड आपको रटना पड़ेगा मॉन्टेनेग्रो, ठीक है। तो ये सही तरीका है, इससे आपको याद हो जाएंगी चीजें। हंगरी नेम में ही है, ये पहले से ही भूखे हैं, हाँ ठीक है, इसलिए इनको बोला दया कर दी कि नहीं भैया तुम टॉप पे रहो, तुम सेकंड नंबर पे रहो। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। अभी ये इंग्लिश में दे दिया, लेकिन घबराना मत है ना, हार्ट अटैक मत लाना, मैं आपको इसको हिंदी में समझा देती हूँ, ठीक है, है ना। कोई भी डरेगा नहीं, एक एक करके धक्का मुक्की ना करे, बने रहे लाइन में। और यार देखो मेरा ये मानना है ना, मेरी बस आपसे एक ही चॉइस है, मतलब मेरी आपसे एक ही मांग है, मुझे गुरु दक्षिणा में कुछ नहीं चाहिए, कंजूस तो तुम लोग हो ही, बर्थडे पे कोई गिफ्ट दिया नहीं तुमने मुझे, ठीक है। बस इतना याद रखो कि मेरी एक विश है कि भाई करंट अफेयर की जब क्लास हो ना, तो भाई साहब यूट्यूब पे बिहार के लिए या किसी भी एग्जाम के लिए टॉप करंट अफेयर क्लास में से एक होनी चाहिए। और इसको कौन बनाएगा ऐसा? आप बनाएंगे, ठीक है ना। इसको टॉप करंट अफेयर क्लास कौन बनाएगा? आप बनाएंगे, ये आपकी जिम्मेदारी है, है ना। तो करना क्या है, देखो मैं सुबह रोज तो आती हूँ, ठीक है, मैं सुबह रोज आती हूँ, क्लास लेती हूँ मजे से, लेकिन आपको क्या करना है, आपको भाई एक काम करना है, आपको एक काम करना है कि आपको इसको क्या करना है, हाँ, डर इंग्लिश से नहीं फॉन्ट साइज से है मैम। <laughs> राधा रानी, डर इंग्लिश से नहीं फॉन्ट साइज से। यार आज मैंने स्टूडियो भी ऐसा ले रखा है कि यहाँ पे ये बढ़ता नहीं है, इसका मतलब ये मैं इसको ऐसे फाड़ नहीं सकती, प्रॉब्लम ये है, ठीक है। तो थोड़ी सी माफ़ी चाहूँगी, लेकिन डर डरना मत साहब, है ना। डर डर इंग्लिश से नहीं लगता साहब, डर फॉन्ट साइज से लगता है, नहीं लगेगा। चलो देखो, लिखा है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। यहाँ पर एक स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, उनको आपको कंसिडर करना है। द फर्स्ट वन इज, देखो यहाँ पे तीन है ना, तो ये इन्होंने नंबर नहीं डाले, पहला ये हो जाएगा, दूसरा ये हो जाएगा, और कहाँ गया तीसरा ये हो जाएगा, है ना। तो ये तीन स्टेटमेंट है, अब एक एक करके पढ़ के सुनाती हूँ। पहला स्टेटमेंट कहता है pm Modi will inaugurate PM Kisan Samman Sammelan. pm Modi ने क्या इनॉग्रेट किया है, ठीक है, पीएम किसान सम्मान सम्मान सम्मेलन को क्या किया है, इसका उद्घाटन इन्होंने किया है। कब किया है इसका उद्घाटन? इन्होंने 17 अक्टूबर 2022 को किया था, इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा। कहाँ पर किया था? Indian agriculture research institute new Delhi में इसका उद्घाटन किया गया, ठीक है। दूसरी लाइन कहती है पीएम विल रिलीज, इसके अंतर्गत जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं वो 16,000 करोड़ रुपए की फंड देंगे, जिसमें पीएम किसान फ्लैशिंग स्कीम आ रही है जो उसमें, और ये ट्वेल्थ इंस्टॉलमेंट दी जाएगी इसकी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर में, है ना। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर मतलब डायरेक्ट जो किसान है उसके खाते में जाएगा पैसा। तीसरी लाइन कहती है कि PM will also launch subsidy, PM इसी के साथ सब्सिडी भी लॉन्च कर रहे हैं, किसके लिए? यूरिया के लिए, यूरिया बैग के लिए सब्सिडी लॉन्च हो रही है। और सिंगल ब्रांड जिसका नाम क्या है, Bharat, Bharat as part of the one nation one fertiliser, है ना, भारत करके एक ये यूरिया का एक बैग लॉन्च करेंगे, ठीक है, जिसका नाम होगा भारत, और ये one nation one fertiliser scheme के अंतर्गत इसको ये लॉन्च कर रहे हैं, ठीक है। तो तीन बातें मैंने आपको बता दी, बाकायदा हिंदी में बताई हैं। अब बताओ इनमें से कौन सी बात सही है, कौन सी बात गलत है, आपको ये बताना है, कौन सी बात सही है कौन सी गलत है। थप्पड़ से डर नहीं लगता है मैम, डर तो लव से लगता है। अरे सेम पिंच यार, सेम पिंच है ना, दुखती नस पे हाथ रख दिया आपने केजीएफ, है ना। मुझे भी थप्पड़ से डर नहीं लगता साहब, प्रेम से डर लगता है, है ना। चलो मैम जी मुझे अंग्रेजी नहीं आती, कोई बात नहीं अभिजीत, मैंने इसलिए तो हिंदी में बताया। मुझे पता है यहाँ पर हिंदी मीडियम के स्टूडेंट बहुत है, लेकिन ये नालायक टाइपिस्टों का मैं करूँ तो क्या करूँ, इनको सौ बार बताया है भाई, अगर क्वेश्चन बड़ा है, एक पेज में हिंदी नहीं आ रही है तो उसकी पूरी हिंदी दूसरे पेज में लिख दो, लेकिन इनको हिंदी भी नहीं समझ में आती, समस्या ये है। अब इनके लिए मुझे मलयालम या कन्नड़ सीखनी पड़ेगी बताने के लिए, क्या करूँ मैं, कर भी क्या सकती हूँ, क्या करूँ मैं, मर जाऊँ, हैं, क्या करूँ मैं। चलो बढ़िया तरीके से शेयर कर दो। सब बीमार है, मतलब सब बीमार नहीं है भाई, कोई बीमार नहीं है, सारे के सारे बच्चे। देखो मैंने क्या बोला, ये यूट्यूब पे ना बेस्ट करंट अफेयर क्लास में से एक होनी चाहिए। आज मुझे यहाँ पे बेशक पंद्रह बच्चा दिख रहा है, सोलह बच्चा दिख रहा है, लेकिन मुझे ये बच्चा एक समय पर सौ भी चाहिए, है ना, कि भैया कुछ हो जाए, दुनिया यहाँ की वहाँ हो जाए, ये वो सौ बच्चे हैं, चाहे आग बरस रही हो, लेकिन ज्योत्सना मैडम की करंट अफेयर की क्लास है तो मोबाइल खोल के बैठ जाए।
आग बरस रही हो तो उस पर कुछ शील्ड लगा लें जिससे आग पे उसका असर ना, आग का असर उस फोन पे ना पड़े और बिल्कुल लेक्चर खोल के बैठ जाए। बस इतनी ही अपेक्षा है आपसे, ज़्यादा कुछ नहीं है, ठीक है। चलो तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑल कह रहे हैं, बिल्कुल सही है, आंसर है ऑल। वन टू थ्री, तीनों की तीनों बातें सही हैं, तो तीनों की तीनों बातें बिल्कुल सही हैं। पीएम देखो, पीएम ने लॉन्च की है क्या? पीएम किसान सम्मान योजना सात सत्रह अक्टूबर 2022 को इसको लॉन्च किया था Indian agriculture research research institute New Delhi में, बात सही है। दूसरी बात इन्होंने कही कि इसमें सोलह हजार करोड़ का फंड दे रहे हैं, बिल्कुल सही बात है। तीसरी बात इन्होंने कही कि भाई यूरिया बैग्स सब्सिडीज के रूप में यूरिया बैग्स दिए जाएंगे, जिसका नाम होगा ब्रांड, भारत ब्रांड का वो होगा, और one nation one fertiliser scheme के अंतर्गत इसको ये लेकर के आए हैं, तो बिल्कुल सही है, ये सारी बातें सही हैं, ठीक है। सब्सिडी भारत के एक ब्रांड है भारत, जिस ब्रांड के अंतर्गत सब्सिडी वाले यूरिया बैंक इसमें लॉन्च किए जा रहे हैं। योजना के तहत सोलह हजार करोड़ रुपए जारी किए जाएंगे, बिल्कुल सही, ठीक है। लाभ हस्तांतरण के माध्यम से बारहवीं किस्त के रूप में पीएम किसान फ्लैग योजना के तहत सोलह हजार करोड़ रुपए दिए जाएंगे, ठीक है। तो आठ हजार से आठ हजार करोड़ से अधिक किसानों को। अच्छा, अब यहाँ पर एक चीज और देख लो, फायदा किसको मिलेगा? तो आठ हजार, आठ हजार करोड़ प्लस, आठ हजार करोड़ प्लस जो किसान हैं वो क्या हो जाएंगे? वो लाभार्थी होंगे, उनको लाभ मिलेगा, बेनिफिशियरी होंगे, इसके क्या होंगे? बेनिफिशियरी होंगे, है ना। तो आठ हजार से भी ज्यादा किसान जो है इसके क्या हो जाएंगे? बेनिफिशियरी, जिनको इस योजना का लाभ मिलने वाला है। आठ हजार से भी ज्यादा ऐसे किसान हैं जिनको इस योजना का लाभ मिलेगा, ठीक है। और कौन बात जो इंपॉर्टेंट हो भैया तुम्हारे लिए ना ही, और कौन बात नहीं है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपका क्या हो जाएगा। चौदह अक्टूबर 2022 की बात है। चौदह अक्टूबर 2022 को आईआईटी दिल्ली में, कहाँ पे? आईआईटी दिल्ली में आई आई नेटिव, आई नेटिव, एक सेकेंड एक सेकेंड, हाँ ठीक है। तो क्या कह रहे हैं भाई? कह रहे हैं कि सोलह सॉरी चौदह अक्टूबर 2022 को आईआईटी दिल्ली ने I I innovative all IIT RD, all IIT RD showcase का उद्घाटन किया है। इसका उद्घाटन किया किसने ये बताना है। रमेश पोखरियाल, पीयूष गोयल, ठीक है, अमित शाह या धर्मेंद्र प्रधान, किसने किया है? जल्दी बताओ। देखो यही चीज मुझे गलत लगती है, इतना बेहतरीन सेशन जा रहा है, इतने अच्छे से डिटेल आपको बता रही हूँ, फिर भी पंद्रह से ग्यारह बच्चे हो गए। क्या कीड़ा क्या है भाई? कोई कुछ काट लेता है क्या करंट अफेयर की क्लास शुरू होते ही? ऐसा कोई कीड़ा काट लेता है क्या जो तुम्हें भागने की नौबत आती है? क्यों भाई? कॉपी पेन लेकर के बैठो, चीजों को डिस्कस करो, समझो, समझो बात को। भागने की जल्दी क्यों हो जाती है ये और नहीं समझ आता मुझे। मोहब्बत कमजोर दिलों को काम नहीं मैम, रूहें काम जाती हैं जब यार जुदा होता। अरे तेरी तो राधा रानी, मुझे लग रहा है आपका तगड़ा वाला डैश है।
क्या है, क्या बताओ, छोड़ो, है ना। चलो तो आंसर हो जाएगा धर्मेंद्र प्रधान कह रहे हैं लोग, तो बिल्कुल सही, Dharmendra Pradhan is absolutely right answer. तो क्वेश्चन है 14 अक्टूबर 2022 की बात है, आईआईटी दिल्ली जो है वहां पर आई इन्वेंटिव पहले all IIT R and D showcase का उद्घाटन किया गया, जिसका उद्घाटन किसने किया है? धर्मेंद्र प्रधान ने किया है। ठीक है, धर्मेंद्र प्रधान ने, कर लो नालायको हरकतें कर लो तुम, है ना, 15 से कितने पे, 10 पे आ गए, कर लो तुम हरकतें, है ना। रोगे जब पेपर आएगा, लिख कर ले लो, स्टाम्प पेपर लाओ, 50 रुपए का 100 रुपए का लिख कर दे देती हूँ। यहाँ से क्लास से जितने भी बच्चे भागे हैं ना, इनके इतने बुरे हालात होने वाले हैं करंट अफेयर में कि इनसे ना रोया जाएगा ना हंसा जाएगा। ठीक है, ये कहीं के नहीं बचेंगे, इतना रख लो याद। लव का मतलब ही त्याग समर्पण है। हाँ बिल्कुल सही बात है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखो आपका क्या है, धर्मेंद्र प्रधान होगा इसका सही आंसर। चलो तो आंसर क्या हो जाएगा, धर्मेंद्र प्रधान हो जाएगा। 300 अधिक संगठनों को ये मदद करेंगे इसके अंतर्गत। ठीक है, चलो, और make in India, digital India और आत्मनिर्भर भारत के दृष्टिकोण से इसको जोड़ा गया है। और कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ, बोस्निया और हर्जेगोविना, ठीक है, बोस्निया और हर्जेगोविना ने भारत के अगले राजदूत, भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? बोस्निया और हर्जेगोविना में भारत का अगला राजदूत किसको बनाया गया है? विजय जसूजा, बंडारू, विल्सन बाबू, प्रलय मंडल या पार्थ सतपथी। जल्दी से बताओ आंसर इसका क्या हो जाएगा। सारे के सारे बच्चे आंसर करेंगे कि what will be the right answer. 1000 के लेके आ रही है मैं, ठीक है, जल्दी से जाओ, दौड़ के जाओ, दौड़ के आ जाओ। 1000 लेके आ रही हो बच्चे, जल्दी दौड़ के जाओ, दौड़ के आओ, है ना, फटाफट से जाओ, फटाफट से आओ, बिल्कुल, है ना, ठीक है। 1000 बच्चे ले आओ, कसम से आईफोन गिफ्ट कर दूंगी, ठीक है। 1000 बच्चे लेकर के आ जाओ यहाँ पे लाइव क्लास में डेली, कसम से आईफोन गिफ्ट कर दूंगी, लिख करके ले लो मेरे से, ठीक है। लगता है मैम लव में पीएचडी कर लिए हैं, टीचर से प्रोफेसर और डायरेक्टर दिन सब बन गए। हाँ हो सकता है, कुछ भी हो सकता है रे बाबा, होने को कुछ भी हो सकता है। चलो तो आंसर बताओ, आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है। मैं श्राप दे रही हूँ, नहीं नहीं मैं श्राप नहीं दे रही हूँ, मैं जीवन की सच्चाई, देखो मैं बहुत प्रैक्टिकल इंसान हूँ और मैं हमेशा आज में जीती हूँ, है ना। जो चीज़ें कभी हुई ही नहीं है मैं उनके बारे में डिस्कस नहीं करती, मैं हमेशा आज में जीती हूँ। और मेरा आज ये कहता है कि ये आपके साथ गलत होगा अगर आप अभी सीरियस नहीं लेंगे करियर को तो। बोस्निया और हर्जेगोविना में, है ना, बोस्निया और हर्जेगोविना में भारत का जो अगला राजदूत है वो कौन बना है भाई? वो पार्थ सतपथी को नियुक्त किया गया है। किसको नियुक्त किया गया है? पार्थ सतपथी। ये आईएफएस अधिकारी हैं, इंडियन फॉरेन सर्विस। कौन है ये? आईएफएस अधिकारी हैं। आईएफएस मतलब इंडियन फॉरेन सर्विस अधिकारी हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो ये जो दो शहर है ना, ये है कहाँ पे? यूरोप में है। ये जो शहर है ये आपकी किस कॉन्टिनेंट में है? तो यूरोप कॉन्टिनेंट में है, ठीक है। यूरोप कॉन्टिनेंट में ये दो शहर आपके बसे हुए हैं, ठीक है। आगे बात करूं चलो तो राजधानी क्या है? सारा साराजेवोस, है ना। इनकी राजधानी क्या है? तो इनकी राजधानी क्या है? तो वो हो जाएगी साराजेवोस, है ना। आंसर क्या हो जाएगा? सारा, ठीक है, साराजेवोस। क्लियर है सभी को? इसकी राजधानी है साराजेवोस। क्लियर है सभी का? ठीक बनी कि नहीं? ठीक है, राजधानी क्या है? राजधानी है इसकी साराजेवोस। क्लियर है सबको? सारी चीजें बिल्कुल क्लियर होंगी, ठीक है, बिल्कुल क्लियर होंगी सबको, बिल्कुल। आगे इसके बारे में मैं बात करूं, ठीक है, देखो प्रलय मंडल जो है इनकी सीएसबी बैंक में नियुक्ति हुई है। प्रलय मंडल जो है सीएसबी बैंक के एमडी बनाए गए हैं सीईओ, है ना। इनकी नियुक्ति सीएसबी बैंक में हुई है प्रलय मंडल की एज अ एमडी और सीईओ। और विजय जसूजा जो हैं इनको भी एमडी और सीईओ बनाया गया है। कहाँ का? अगर मैं बात करूं विजय जसूजा तो इनको भी, इनको भी एमडी एंड सीईओ बनाया गया है। तो विजय जसूजा को कहाँ का एमडी और सीईओ बनाया गया है? तो बीएफएसआई का, बीएफएसआई का एमडी और सीईओ इनको बनाया गया है, ठीक है। Banking financial services insurance and services of and insurance, banking financial services and insurance BFSI का। बंडारू विल्सन बाबू की बात करूं तो ये भी आईएफएस, इनको मेडागास्कर का भारत, मेडागास्कर में भारत का राजदूत बनाया गया है। इनको क्या बनाया गया है भैया? तो मेडागास्कर, मेडागास्कर में भारत के राजदूत हैं, भारत के राजदूत हैं ये, ठीक है। जो बंडारू हैं मेडागास्कर में भारत के राजदूत हैं, ठीक है। चारों ऑप्शन डिस्कस कर लिया, अब कुछ इंपॉर्टेंट नहीं बचा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन बोले तो इसरो ने 23 अक्टूबर को 2022 को यूके के वैश्विक संचार नेटवर्क वन वेब के, के कितने उपग्रह लॉन्च करेगा? जल्दी से बताओ। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो 23 अक्टूबर 2022 को यूके के वैश्विक संचार नेटवर्क वन वेब के कितने उपग्रह लॉन्च करेगा? 28, 32, 36 या 40? 28, 32, 36 या 40, कितने उपग्रह लॉन्च करेगा? जल्दी से बताओ। मैम के कंटेंट बहुत सुपर है, शेयर करो। बिल्कुल बिल्कुल, सारे, सारे के सारे बच्चे शेयर करो और जल्दी बताओ भैया एक ही आंसर का होए? तो एक ही आंसर है 36। आंसर का हो जाएगा 36। तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन बोले तो इसरो जो है आपका ये 23 अक्टूबर को लॉन्च कर रहा है, ठीक है। वैश्विक संचार नेटवर्क वन वेब को लॉन्च कर रहा है, जिसके अंतर्गत ये 36 उपग्रह लॉन्च करेगा। कितने भाई? तो जिसके अंतर्गत ये 36 उपग्रह लॉन्च करेगा। क्लियर है सबको सारी चीज? चलो आगे देखो, 36 उपग्रह तो लॉन्च करेगा ये, ठीक है। कौन करेगा? इसरो करेगा, ठीक है। 36 उपग्रह लॉन्च कर रहा है, ठीक है। इसके अलावा और कुछ भारत के वर्तमान 3 परिचालन प्रक्षेपण वाहन जहां से लॉन्चिंग होती है, जीएसएलवी, पीएसएलवी, जीएसएलवी, एम के थर्ड, ये तीन चीजें हैं, ठीक है।
चलो आगे बात करती हूँ तो इसरो की बात कर लेते हैं ना। तो देखो इसका फुल फॉर्म तो इसके इन्हों, इन्होंने यहीं पे दे रखा है, ठीक है। इसरो का फुल फॉर्म तो इन्होंने यहीं पे दे दिया है। अब इसरो की फुल फॉर्म तो दे दिया, अब बात करते हैं इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। इसरो की बात कर रहे हैं तो फुल फॉर्म इन्होंने यहीं पे दे दिया है कि देखो ये लिखा है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ये है इसरो का फुल फॉर्म। अगर मैं बोलूं कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? बेंगलुरु। बेंगलुरु में हेडक्वार्टर है। अगर मैं बोलूं इसकी स्थापना कब हुई थी तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? बेंगलुरु में हेडक्वार्टर है, उन्नीस सौ उनहत्तर में, 1969 में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। फाउंडर कौन थे? विक्रम साराभाई, है ना। फाउंडर इसके कौन थे, किसने खोजा था भाई इसको? तो विक्रम साराभाई एक खोजे रहे, ठीक बा, ठीक बनी कि नहीं? बिल्कुल ठीक बनी, ठीक है। जल्दी बताओ अभी इसके वर्तमान एमडी कौन है, एमडी कौन है प्रेजेंट में, है ना। जल्दी से बताओ भैया का हो एक आंसर, जल्दी से बताओ, ठीक है, जल्दी से बताओ भाई एक आंसर का हो जाएगा। एस सोमनाथ है, कौन है भैया एक एमडी एंड सीईओ कौन है? तो वो है एस सोमनाथ, है ना। एस सोमनाथ को अपॉइंट किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की जयंती पर, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की जयंती के उपलक्ष्य में 15 अक्टूबर को विश्व छात्र दिवस के रूप में मनाया गया। डॉक्टर कलाम को किस वर्ष में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? इनको किस वर्ष भारत रत्न मिला था? तिरानवे, पंचानवे, संतानवे, निन्यानवे। अरे जल्दी बताओ भैया का होए का सही आंसर। सारे के सारे बचवा आंसर करो भैया, का होए का सही आंसर, ठीक है। जल्दी से बताओ एक सही आंसर जो है का हो जाएगा, ठीक है, जल्दी से बताओ। एक सेकंड रुकना, एक आपका क्वेश्चन छूट रहा है क्या? नहीं, चलो जल्दी से बताओ कि कब हो जाएगा, जल्दी बताओ भैया एक आंसर। कौने ईयर में ये सेलिब्रेट किया जाता है, कौने ईयर में ये बताना है। तो एक कह रही है रुचि, गलत है रुचि आप, उन्नीस सौ संतानवे होगा इसका सही आंसर। भारत रत्न इनको कब मिला था? 1997 में, ठीक है। <clears throat> तो सबसे पहले बात करते हैं हम किसकी, सबसे पहले विश्व छात्र दिवस की बात करेंगे कि विश्व छात्र दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है। तो विश्व छात्र दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो याद रखना 15 अक्टूबर को, 15 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है विश्व छात्र दिवस, है ना। तो वर्ल्ड स्टूडेंट्स डे है ना, वर्ल्ड स्टूडेंट्स डे लिखा है कहाँ, यहाँ कहीं लिखे यहाँ है कि नहीं, बिल्कुल ये है वर्ल्ड स्टूडेंट्स डे कब सेलिब्रेट होता है? फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर। हर साल विश्व छात्र दिवस 15 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है। डॉक्टर कलाम को प्यार से जनता का राष्ट्रपति कहते थे। देखो किसकी याद में सेलिब्रेट किया जाता है, है ना, तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, है ना, किसकी याद में, तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की याद में सेलिब्रेट किया जाता है। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की याद में की जयंती पर, याद में की जगह में जयंती कर दूं ज्यादा बेस्ट है ना। डॉक्टर अब्दुल कलाम की जयंती पर इसको क्या किया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है ना। अब्दुल कलाम की जयंती पर सेलिब्रेट करते हैं। तो डॉक्टर अब्दुल कलाम की जयंती पर इसको क्या किया जाता है? सेलिब्रेट किया, सॉरी सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। इनको प्यार से जनता का राष्ट्रपति कहते थे, जनता का राष्ट्रपति इनको क्या बोला जाता था? जनता का राष्ट्रपति इनको कहा जाता था। कहा कहा जाता था भैया? जनता का राष्ट्रपति प्यार से कहते थे। 1990 में पद्म विभूषण मिला था इनको, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो 1990 में इनको मिला था पद्म विभूषण, पद्म विभूषण मिला था इनको 1990 में। और उसके बाद उन्नीस सौ संतानवे में इनको क्या मिला? भारत रत्न मिला, है ना। उन्नीस सौ संतानवे में क्या मिला इनको? भारत रत्न। भारत रत्न अगर मैं बोलूं तो याद रखना भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। पेपर में क्वेश्चन आता है भारत का सर्वोच्च नागरिक का सम्मान कौन सा, आंसर हो जाएगा भारत रत्न, ठीक है। क्लियर है सबको सारी चीजें? चला आगे बढ़ा जाए कि नहीं? तब तो मैम आए भी नहीं थे इस धरती पे तो हमें कैसे मालूम होगा। अच्छा ये सही था कि इस धरती पे नहीं आए थे तो कैसे मालूम होगा। मैं आ गई थी, मुझे आए हुए हो गए थे दो तीन साल तो हो ही गए थे मुझे आए हुए, ठीक है। चलो तो उन्नीस सौ संतानवे में इनको क्या दिया गया था? भारत रत्न। अब मैं बताऊं कि अक्टूबर में और कौन-कौन से डे हैं जो आपके पेपर में आ सकते हैं। तो 8 अक्टूबर को Indian air force day celebrate होता है, भारतीय वायुसेना दिवस। 8 अक्टूबर को क्या सेलिब्रेट होता है? भारतीय वायुसेना दिवस, इंडियन भारतीय वायुसेना दिवस, है ना। भारतीय वायुसेना दिवस बोले तो इंडियन एयरफोर्स डे कब सेलिब्रेट होता है? 8 अक्टूबर को। 9 अक्टूबर को सेलिब्रेट होता है विश्व डाक दिवस, ये भी इंपॉर्टेंट है। 9 अक्टूबर को क्या सेलिब्रेट होता है भाई? विश्व डाक दिवस। कब सेलिब्रेट होता है? 9 अक्टूबर को, है ना। 9 अक्टूबर को सेलिब्रेट होता है आपका विश्व डाक दिवस। और देख लेते हैं और कोई इंपॉर्टेंट डे है अक्टूबर का? नहीं है, बस हाँ इतना ही है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, दुनिया भर में, दुनिया भर में ग्रामीण महिलाओं का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? When is the international day of rural women celebrated across the world, है ना। कब मनाया जाता है? When international day of rural women कब सेलिब्रेट करते हैं? 14 अक्टूबर, 15 अक्टूबर, 16 अक्टूबर या 17 अक्टूबर, ठीक है। जल्दी बताओ भैया एक आंसर का होए। और एक बाद एक बार रच के सेशन का शेयर कर दो भाई, कहाँ दिक्कत आ रही है? एक बार सारे के सारे बच्चे सेशन को कर दो शेयर बढ़िया तरीके से और बताओ कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है। चलो जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई और बताओ हमका इसको, इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। चलो तो देखिएगा कब सेलिब्रेट होता है। 5 अक्टूबर international teachers day ma'am, Radha Rani बिल्कुल सही। Fifth of October National teachers day fifth of September, sorry fifth of September national teachers day, fifth of October international teachers day, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा 15 अक्टूबर को ये सेलिब्रेट होता है ना। तो दुनिया भर में ग्रामीण महिलाओं का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, ठीक है, international day of rural women कब सेलिब्रेट होता है? 15 अक्टूबर को सेलिब्रेट होता है। कब सेलिब्रेट होता बनी? 15 अक्टूबर को सेलिब्रेट होता है। पहली बार 2007 में सेलिब्रेट किया गया था, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो पहली बार है ना, वो पहली बार जब हम मिले हाथों में हाथ, जब हम चले हो गया ये दिल दीवाना, है ना, ठीक है, ये वही वाला पहली बार है ना। चलो, तो पहली बार 2007 में सेलिब्रेट किया गया था, पहली बार 2007 में, और किसके द्वारा? तो यूएन द्वारा, यूएन के द्वारा इसको डिक्लेयर किया गया था, है ना। United Nations Organisation, headquarter New York, स्थापना 24 अक्टूबर 1945, है ना। हेड कौन है? सेक्रेटरी जनरल कौन है? एंटोनियो गुतेरेस। उनकी याद में देखो उन्होंने ही इसको डिक्लेयर किया था। अगर मैं बोलूँ कि 2022 की थीम क्या थी, विषय, याद रखना जब भी कोई डे होता है तो सबसे महत्वपूर्ण होती है उसकी थीम। तो rural women cultivating good for all, है ना, रूरल विमन क्या थी इसकी theme? Rural women, rural women cultivating, देखो इसकी थीम क्या थी बचवा, इसकी थीम क्या थी, इसकी थीम क्या थी बचवा, तो इसकी थीम क्या थी? Rural women cultivating, rural women cultivating, ठीक है, rural women cultivating good food, good food for all, है ना, गुड फूड फॉर ऑल, है ना, ये थी इसकी थीम। थीम थी rural women cultivating good food for all, ये इसकी थीम थी, ठीक बानी। चलो आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, फिर आ, दे दिया इन्होंने ऐसे ही एक क्वेश्चन, चलो इसको छोड़ दो, क्या देख लूं पहले मैं क्वेश्चन, नहीं चलो इंपॉर्टेंट नहीं है, छोड़ दो इसको। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस दिन को विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाते हैं, है ना। वो आपको जल्दी से बताना है कि वर्ल्ड फूड डे कब सेलिब्रेट होता है, वर्ल्ड फूड डे कब सेलिब्रेट होता है, 17 अक्टूबर, 16 अक्टूबर, 18 अक्टूबर या 15 अक्टूबर। वर्ल्ड फूड डे कब सेलिब्रेट होता है, समय कम है तो जल्दी जल्दी मैं ही बताते जा रही हूँ। 16 अक्टूबर को सेलिब्रेट होता है वर्ल्ड फूड डे, ठीक है। कब सेलिब्रेट होता है? तो विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर को क्या सेलिब्रेट होता है? विश्व खाद्य दिवस, वर्ल्ड फूड डे, ठीक बनी कि नहीं? हम आजकल बहुत फील कर रही हैं, हाँ हाँ बहुत फील कर रही हूँ मैं आजकल कुछ ज़्यादा। मैम बच्चे बढ़ गए, 10 से अब 20 हो गए, बिल्कुल बिल्कुल, 30 भी होंगे, 50 भी होंगे, 100 भी होंगे, वो दिन भी आएगा, है ना, चिंता मत करो। देखो सबका दिन आता है, हर डैश का दिन आता है, समझ जाओ क्या कहना चाह रही हूँ मैं। चलो आंसर क्या हो जाएगा, 16 अक्टूबर को। तो विश्व खाद्य दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। चलो आगे बढ़े इसके बारे में, आगे इसके बारे में और क्या इंपॉर्टेंट है क्या, हाँ इसे किसके द्वारा सेलिब्रेट किया जाया था? तो खाद्य एवं कृषि संगठन की स्थापना हुई थी इस दिन संयुक्त राष्ट्र के। इस दिन क्या पर, यहाँ पर देखो इस दिन क्या हुआ था, खाद्य एवं कृषि संगठन है ना, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन जो है आपका, food and agriculture organisation, food and agriculture organisation की स्थापना हुई थी। इस दिन क्या हुआ था बच्चा? तो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की क्या हुई थी, स्थापना हुई थी। कब हुई थी भाई? 16 अक्टूबर को, 16 अक्टूबर को जिस दिन ये मनाते हैं, ठीक है। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई थी और फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना 16 अक्टूबर 1945 को हुई थी, जिस दिन ये मनाया जाता है विश्व खाद्य दिवस, ठीक है। चलिए इसके बारे में मैं बात करूं, चलो, और 2022 की थीम क्या थी, है ना, थीम देख लो, थीम सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, थीम जो है विषय इसका सबसे महत्वपूर्ण है, तो लीव नो वन बिहाइंड, है ना, क्या थी? तो इसकी थीम थी लीव नो वन बिहाइंड, इसकी थीम थी लीव नो वन बिहाइंड, किसी को भी पीछे मत छोड़ो, है ना, लीव नो वन बिहाइंड। अब मैं आपको फूड रिलेटेड दो ऑर्गेनाइजेशन बताती हूँ। सबसे पहला है आपका वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, सबसे पहला ऑर्गेनाइजेशन है आपका वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है, और दूसरा ऑर्गेनाइजेशन आपका क्या है, जो कि अभी मैंने बताया food and agriculture organisation, food and agriculture organisation. तो ये दो आपके हैं और दोनों का हेडक्वार्टर है ना, दोनों का जो हेडक्वार्टर है वो आपका क्या है, रोम इटली में है। दोनों का हेडक्वार्टर हो जाएगा आपका रोम इटली में, क्योंकि इसकी ट्रिक है बड़ी मस्त सी, और ट्रिक है इसकी, देखो ट्रिक है इसकी रोम रोम, है ना, रोम रोम में खाना, इसकी ट्रिक है रोम रोम में खाना। रोम रोम में खाने का मतलब है कि खाने से संबंधित, कहने का मतलब यह है कि खाने से संबंधित सारे ऑर्गेनाइजेशन, सारे ऑर्गेनाइजेशन का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर होगा, रोम में होगा। खाने से संबंधित जितने भी ऑर्गेनाइजेशन हैं सबका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, रोम में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, फिर उन्होंने ऐसी चिंदी हरकत की है, आज इनको सही से बताना पड़ेगा मुझे, है ना, इनको सही तरीके से बताना होगा। चलो लिखा है international day for the eradication of poverty in, है ना, अंतरराष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय कौन सा डे है ना, अंतरराष्ट्रीय गरीबी हटाओ दिवस जो है, है ना, गरीबी हटाओ, सॉरी पोवर्टी क्या गरीबी होती है, है ना। अंतर्राष्ट्रीय गरीबी हटाओ दिवस जो है वो हर साल 17 अक्टूबर को सेलिब्रेट होता है। International day for the eradication of poverty, अंतर्राष्ट्रीय गरीबी हटाओ दिवस कब सेलिब्रेट होता है? 17 अक्टूबर को, जिसका उद्देश्य क्या है? लोगों के बीच गरीबी को खत्म करने के लिए जागरूकता फैलाना, ठीक है। अब बताओ इनमें से कौन सी बात इसके बारे में सही है, ठीक है। The UN General Assembly established this day in 1992, मतलब ये बोल रहे हैं कि संयुक्त राष्ट्र महासभा में पहली बार उन्नीस सौ बानवे में डिक्लेयर किया था इस दिन को। दूसरी लाइन कहती है कि 2020 की थीम है dignity for all in practice, ठीक है। तीसरी लाइन कहती है कि as per world data lab report 2030 तक तीन सौ उनसठ मिलियन पीपल जो होंगे वो अपनी मतलब कि चरम गरीबी पर होंगे। तो इनमें से कौन सी बात सही है आपको ये बताना है। चौथी बात है ऑल ऑफ the above. तो अब जल्दी से बताओ कि कौन सी बात सही है, है ना, जल्दी से बताओ तो इनके बारे में कौन सी बातें सही कही गई हैं और कौन सी गलत। मैम आप जीएफ बीएफ और शादी की बात कर रही हैं? नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं कर रही हूँ। गुड इवनिंग जी साबिर जी, वेरी गुड इवनिंग। अरे गुड इवनिंग नहीं है भैया, गुड मॉर्निंग है। अपने चक्कर में मेरी इंग्लिश काहे खराब कर रहे हो? गुड मॉर्निंग है, ठीक है, गुड मॉर्निंग है, गुड इवनिंग नहीं है, ठीक है। चलो जल्दी से बताओ। चिंदी हरकत, अब इतना पिटोगे ना राहुल, इतना पिटोगे ना दिमाग ठीक हो जाएगा तुम्हारा। चिंदी हरकत कह रहे हो जो, तो आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ the above. भाई साहब तो इसको तो डर के ही मुझे खौफ आ रहा है। वर्ल्ड डाटा लैब के अनुसार 2030 तक तीन सौ उनसठ मिलियन लोग जो होंगे वो अपनी चरम सीमा पर होंगे गरीबी में, गरीबी में अपनी चरम सीमा पर होंगे। बाप रे बाप, है ना। अब मैं बताऊं कि इसकी जो 17 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया गया, इसकी 2022 की जो थीम है वो क्या है, है ना, और डे कौन सा था, तो डे है इंटरनेशनल, है ना। डे कौन सा है आपका, तो डे है international, international day, international day for the, international day for the eradication, है ना, international day for the eradication, eradication of poverty, international day for the eradication of poverty, है ना। इसका विषय जो है, ठीक है, गरीबी उन्मूलन अंतरराष्ट्रीय दिवस, गरीबी उन्मूलन के लिए अंतरराष्ट्रीय दिवस जो है उसकी थीम थी dignity for all in practice, है ना। इसकी थीम क्या है, डिग्निटी, है ना, डिग्निटी फॉर ऑल, है ना, dignity for all in practice, ये ही इसकी थीम है, dignity for all in practice, ये इसकी क्या है, थीम है। क्लियर है सभी को? चलो आगे कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारत 18 से लेके 21 अक्टूबर तक, जो इंडिया है वो 18 से लेकर के 21 अक्टूबर तक नई दिल्ली में, कहां पर, नई दिल्ली में अंतरराष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन जो है कि नब्बेवीं महासभा की मेजबानी करेगा। इंटरपोल का मुख्यालय कहां पर है, ठीक है, जल्दी से बताओ। लिखा है India will host the ninetieth General Assembly, 90th General Assembly for the International Criminal Police Organisation, International Criminal Police Organisation ये इंटरपोल का फुल फॉर्म है, जो कि 18 से 21 अक्टूबर तक होगा, ठीक है, नई दिल्ली में। <coughs> Where is the headquarter of Interpol? तो आंसर क्या हो जाएगा? लियो में है। कहाँ पर है भाई? लियो में इसका हेडक्वार्टर है। तो भारत जो है, जो कि 18 से 21 अक्टूबर तक नई दिल्ली में अंतरराष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन की 90वीं महासभा में मेजबानी करेगा। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? लियो में है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है भाई? लियो में है। एक बार मैम आपका टाइपिस्ट आपसे पिटेगा, चिंदी हरकत तो वही किया है। हाँ बिल्कुल, आज पिटेगा वो, बुरा पिटेगा, और याद रखना है ना, बहुत मारूंगी आज मैं उसको, ठीक है। चलो, तो हेडक्वार्टर कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। आखिरी बार भारत में उन्नीस सौ संतानवे में ये आयोजित हुआ था, है ना। इस बार 2022 में आखिरी बार उन्नीस सौ संतानवे में भारत ने मेजबानी की थी इसकी, भारत ने मेजबानी की थी, मेजबानी की थी। तो उन्नीस सौ संतानवे में मेजबानी की और अब जाकर के दो, 2022 में मेजबानी करेगा। एक मेजबानी इसने आखिरी उन्नीस सौ संतानवे में की थी, बड़ा लंबा टाइम लग गया बाबू इनको वापस आने में, है ना। और अब 2022 में ये मेजबानी करेंगे इसकी, ठीक है। लियो जो है वो आपका है कहाँ पर, है ना, नहीं तो बेचारे कंफ्यूज हो जाओ। ये लियो कहाँ पर है? फ्रांस में है। लियो आपका कहाँ पर है? फ्रांस में है, क्लियर है। और इसकी स्थापना इंटरपोल का हेडक्वार्टर, इंटरपोल का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? लियो फ्रांस में है। अगर मैं बोलूँ कि इसकी स्थापना कब हुई थी भाई, तो कब हुई थी इसकी स्थापना? तो 19, जल्दी से बताओ, 1923 में स्थापना हुई थी, 1923 में। भाई साहब तब तो हमारा देश भी आज़ाद नहीं हुआ था। अध्यक्ष है अहमद नासर अल रईसक, है ना। अध्यक्ष कौन है? तो अहमद नासर अल रईसक, है ना। ये उसके क्या हो जाएंगे? ये उसके अध्यक्ष हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? अध्यक्ष हैं। भारत की पुरुष एयर राइफल टीम जो है, भारत की पुरुष एयर राइफल टीम ने 16 अक्टूबर 2022 को आईएसएसएफ विश्व चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। चैंपियनशिप कहां पर आयोजित की गई थी ये बताना है आपको। चैंपियनशिप में ऐसा कोई काम नहीं, नहीं करता जिससे मुझे कोई पीटेगा। गुड गुड, होना भी नहीं चाहिए। तो भारत की जो पुरुष एयर राइफल टीम ने 16 अक्टूबर 2022 को आईएसएसएफ विश्व चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता। चैंपियनशिप किसने आयोजित की, कहां पर हुई थी? काहिरा मिस्र, Bangkok Thailand, Tel Aviv Israel या इस्तांबुल टर्की। जल्दी से बताओ कहां पर आयोजित हुई थी ये, जल्दी बताओ बचवा, का हो एक सही आंसर, जल्दी से बताओ भैया। तो आंसर हो जाएगा एक काओ, काहिरा मिस्र में आयोजित हुई थी। कहां पर आयोजित की गई थी? तो काहिरा मिस्र में इसको आयोजित किया गया था।
इस चैंपियनशिप को काहिरा मिस्र में भारत का पांचवा गोल्ड था ये। इसी के साथ भारत ने अपना पांचवा गोल्ड जीता है इसमें, है ना। भारत ने इस चैंपियनशिप ने भारत ने अपना क्या पांचवा गोल्ड मेडल जीता है, है ना, पांचवा गोल्ड मेडल जीता है। इसी के साथ भारत ने इस चैंपियनशिप में अपना पांचवा गोल्ड मेडल जीता। क्लियर है सबको सारी चीजें? चलो अगर मैं बात करूं, ठीक है, तो इसके अलावा रुद्राक्ष पाटिल जो है, है ना, रुद्राक्ष पाटिल जो है, इन्होंने भी गोल्ड जीता था। सेम सेम प्रतिस्पर्धा में रुद्राक्ष पाटिल जो है, इन्होंने किस में, किस चैंपियनशिप में, सेम चैंपियनशिप में रुद्राक्ष पाटिल ने जो है क्या पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में, किसमें भाई, तो पुरुषों की, पुरुषों की 10 मीटर, है ना, पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा, एयर राइफल स्पर्धा, पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में इन्होंने भी क्या जीता था, गोल्ड मेडल जीता था। क्या जीता था भाई, गोल्ड मेडल इन्होंने जीता है, ठीक है। पुरुषों की एयर राइफल स्पर्धा में 10 मीटर में शूटिंग में इन्होंने क्या जीता है, गोल्ड मेडल जीता है। चलो इसके अलावा बात करूं तो उत्तर, ठीक है, परवेज खान ने क्या जीता था, परवेज खान ने भी इसमें गोल्ड मेडल जीता है। किसकी बात हो रही है भाई, परवेज खान की बात हो रही है। परवेज खान ने भी क्या जीता है, गोल्ड मेडल जीता था इन्होंने भी। इन्होंने किसमें गोल्ड मेडल जीता है, परवेज खान ने किसमें गोल्ड मेडल जीता है भाई, तो इन्होंने किसमें जीता है भारत का, देखो इन्होंने जीता था 1500 मीटर दौड़ में। इन्होंने किसमें जीता है, 1500 मीटर दौड़ में इन्होंने जीता था ये गोल्ड मेडल, ठीक है, दौड़ में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। क्वेश्चन है भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने, किसने, भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने 15 अक्टूबर 2022 को श्रीलंका टीम को हराकर महिला एशिया कप टी ट्वेंटी का खिताब अपने नाम किया। फाइनल मैच किस देश में आयोजित किया गया था? ये बड़ा बहुत सही है यार, इसको बोलते हैं रिवेंज, ठीक है। एशिया कप में श्रीलंका ने इंडिया को हराया था, याद होगा आपको। एशिया कप जो मेल वाला हुआ था उसमें श्रीलंका ने किसको, इंडिया को हराया था। और अब देखो एशिया कप फीमेल वाले में इंडिया ने श्रीलंका को हरा दिया है ना, इसको बोलते हैं बाबा रे रिवेंज, है ना बाबा, इसको क्या बोलते हैं, इसको रिवेंज बोलते हैं। क्या बात है राहुल भाई, मैम सिर्फ आपकी, नहीं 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 प्रीति ऐसा कुछ नहीं है, प्रीति ऐसा कुछ नहीं है, आप इस चीज को अपने दिमाग से निकाल दो भाई। मैं वो कमेंट पढ़ती हूँ जो लगता है चलो देख ले यार थोड़ा क्या इतना बड़ा बड़ा इन्होंने क्या लिख रखा है, तो मैं वो पढ़ लेती हूँ, ठीक है। पंकज जी ए कह रहे हैं, प्रीति जी चार कह रही हैं, तो प्रीति ऐसा मत सोचिए, है ना, है ना, अपने दिमाग में तेरा फितूर मत चढ़ाओ भाई, आंसर बांग्लादेश हो जाएगा। तो भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने जो 15 अक्टूबर को 2022 को श्रीलंका को टीम को हराकर महिला एशिया कप टी ट्वेंटी का खिताब जीता। इसका जो फाइनल मैच है वो बांग्लादेश में ऑर्गेनाइज किया गया था, है ना। फाइनल मैच कहाँ पे, कहीं से जलने की बदबू आ रही है क्या है, बांग्लादेश में ऑर्गेनाइज किया गया था। मजाक कर रही हूँ भैया, तुम लोग सीरियस मत हो जाया करो, it's my humble request to all of you, है ना, सीरियस मत हो जाया करो, वरना मुझे लगता है मैंने क्या ही पाप कर दिया क्या मैंने, कोई ऐसी वाली फीलिंग आती है।
हाँ राहुल बिल्कुल बिल्कुल, हंसी मजाक पढ़ाई सब होगी इस क्लास में, आपको पैसा वसूल एंटरटेनमेंट मिलेगा। चलो तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर है आपका बांग्लादेश में आयोजित की गई थी। एशिया कप के फाइनल में पांचवी बार श्रीलंकाई टीम को, भारतीय टीम ने एशिया कप के फाइनल में पांचवी बार श्रीलंका को हराया। तो अगर पूछे, अगर पेपर में क्वेश्चन आता है कि भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने 15 अक्टूबर को श्रीलंका को टीम को हरा करके महिला एशिया कप टी ट्वेंटी का खिताब जीता, इससे पहले श्रीलंका को कितनी बार हराया जा चुका है? तो ठीक है पांच बार। तो देखिएगा पांच बार, एक सेकेंड, ठीक है। तो इस प्रतिस्पर्धा की अगर मैं बात करूं, एक सेकेंड, ठीक है, प्रतिस्पर्धा की बात करूं तो पांच बार भारत ने एशिया कप में, पांच बार भारत ने एशिया कप में श्रीलंका को हराया है, श्रीलंका को हराया है। पांच बार भारत ने एशिया कप में किसको हराया है? श्रीलंका को। भारत ने, मतलब ओवरऑल टीम की मत सोच लेना, ये महिला टीम की बात हो रही है, महिला क्रिकेट टीम की बात हो रही है। हाँ तो मैं भी मजे ले रही हूँ भाई जी, मैं मुझे अच्छी लगती है भाई। चलो ठीक है, चलो अच्छी बात है। हाँ तो मजे लो बस, हाँ मजे ही लेना है ना, फालतू की चीजें नहीं करनी। तो भारत की देखो प्लेयर ऑफ द मैच किसको मिला था? प्लेयर ऑफ द मैच, इसके लिए प्लेयर ऑफ द मैच किसको मिला था? प्लेयर ऑफ द मैच है ना, प्लेयर ऑफ द मैच इसके लिए किसको मिला था? तो किसको मिला था भाई? भारतीय टीम की रेणुका सिंह को, है ना, रेणुका सिंह, रेणुका सिंह जो कि भारत टीम से थी, इंडिया टीम से थी, इनको मिला था प्लेयर ऑफ द मैच. अगर पूछे एशिया कप 2022 के विमेन क्रिकेट में भारतीय महिला क्रिकेट टीम में मैन ऑफ द मैच किसको मिला था एशिया कप 2022 के महिला मैच में, तो याद रखना रेणुका सिंह को मिला था। किसको मिला था? रेणुका सिंह को मिला था। और भारत का रिकॉर्ड सातवां महिला एशिया कप खिताब है भाई साहब। और अगर पूछ ले कितनी बार श्रीलंका को हराया, पांच बार। और कितनी बार महिला एशिया कप जीता है, तो सात बार, है ना। कितनी बार भाई साहब? तो भारत का रिकॉर्ड सात सातवां महिला एशिया कप सात बार, ठीक है। देखो क्या हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पर ये हो जाएगा कि भारत ने, किसकी बात हो रही है, भारत ने, किसने, भारत ने सात बार, सात बार महिला एशिया कप जीता है, महिला एशिया कप जीता है, एशिया कप जीता है, ठीक है। ये रचिता सुबह क्यों नहीं आती यार, ये बताओ मुझे। भारत ने इसमें कितनी बार, सात बार महिला एशिया कप जीता है। क्लियर है सबको सारी चीजें क्लियर बनी कि ना ही ठीक हो गए करे। चलो नेक्स्ट देखो, केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने, किसकी बात हो रही है? केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने 16 अक्टूबर 2022।
को डैश पर भारत के पहले एल्यूमिनियम फ्रेट रैक का उद्घाटन किया है। कहां पर, कहां पर भारत के पहले एल्यूमिनियम फ्रेट रैक का उद्घाटन किया है? Gorakhpur railway station, Ahmedabad railway station, Kanpur central railway station या भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन? कहां पर किया है बताओ भैया, जल्दी बताओ बचवा। एक एक का हो एक है सही आंसर, जल्दी बताओ, सारे के सारे बच्चे जल्दी से बताएंगे कहां पर किया है। Deepti Sharma player of the series, very good Om Narayan, बहुत बढ़िया, वेल डन ओम नारायण। तो चलो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन। कहां पर किया है? भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन में। तो केंद्रीय रेल मंत्री कौन हो जाएंगे? अश्विनी वैष्णव। पहला क्वेश्चन तो ये, केंद्रीय रेल मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव है। इन्होंने 16 अक्टूबर को भारत के पहले एल्यूमिनियम फ्रेट रैक का उद्घाटन जो किया है वो भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन पर इसका उद्घाटन किया है। ठीक है, ओडिशा के, भुवनेश्वर मतलब कहाँ? ओडिशा की कैपिटल है। ठीक है, तो भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन में बार बार बोला है भारत का पहला आखिरी और विश्व का पहला आखिरी, पेपर में जरूर आता है, इंपॉर्टेंट होता है, याद रखना। ठीक है, चलो अब इन्होंने ये सब काम ओडिशा में किया है तो ओडिशा के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। ओडिशा की बात करूं तो कैपिटल क्या है भाई? अभी मैंने बता दिया भुवनेश्वर है। ओडिशा की कैपिटल है भुवनेश्वर। सीएम कौन है? तो नवीन पटनायक है। सीएम कौन हो जाएंगे? नवीन पटनायक हो जाएंगे। ओडिशा की कैपिटल है भुवनेश्वर। सीएम कौन हो जाएंगे? नवीन पटनायक हो जाएंगे। गवर्नर है गणेशी लाल, है ना। गवर्नर कौन हो जाएंगे भाई? तो गणेशी लाल हो जाएंगे गवर्नर। ठीक है, गवर्नर कौन हो जाएंगे? तो गणेशी लाल हो जाएंगे। ठीक है, चलो नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है कि मैं उनको मिस कर रही हूँ, I am just asking. अक्टूबर 2022 में स्लोवाक गणराज्य जो है, स्लोवाक गणराज्य में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? अक्टूबर 2022 में स्लोवाक गणराज्य में भारत का अगला राजदूत अपूर्व श्रीवास्तव, सिद्धार्थ सिंह, बलबीर सेमवाल या अरविंद शर्मा। अरविंद शर्मा वर्मा है, सॉरी अरविंद वर्मा। ठीक है, ठीक है, देखो मैं भी पंडित हूँ और मुझे शर्मा शर्मा याद आ रहा है, क्या बात है भाई, समझ में नहीं आ रहा क्या बात है। चलो मजाक था। चलो तो अक्टूबर 2022 में स्लोवाक गणराज्य में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर हो जाएगा अपूर्व श्रीवास्तव को नियुक्त किया गया है। ठीक है, किसको नियुक्त किया गया है? तो आंसर हो जाएगा अपूर्व श्रीवास्तव को नियुक्त किया गया है। क्लियर है, किसको भाई? तो ये हो जाएंगे आपके अपूर्व श्रीवास्तव। तो अक्टूबर 2022 में स्लोवाक गणराज्य का भारत का अगला राजदूत है ना, स्लोवाक गणराज्य में भारत का अगला राजदूत किसको? तो अपूर्व श्रीवास्तव को किया गया है। अगर मैं बात करूं स्लोवाक जो गणराज्य है इसकी राजधानी क्या हो जाएगी, है ना, स्लोवाक गणराज्य की राजधानी क्या हो जाएगी ये देख लेते हैं। तो हो जाएगी ब्रात्सी, ब्रात्सिल्वा, है ना, ब्रातिस्लावा, ब्रातिस्लावा क्या हो जाएगी इसकी राजधानी है ना। ब्रातिस्लावा जो है इसकी क्या है, राजधानी है, ठीक है। मैम मैं भी पंडित हूँ। अच्छा राम रतन, ये बेटा इतना मारूंगी इतना मारूंगी ना, ऑनलाइन पिटाई सुनी है कभी? नहीं की है। ये जो पेन दिख रहा है ना इसको फेंक के मारूंगी मैं, है ना, फालतू की हरकतें की तो। चलो बफरिंग हो रही है क्या? नहीं नहीं नहीं, बफरिंग नहीं हो रही है प्रीति, आपकी तरफ से कुछ होगा इशू, है ना। नो बफरिंग एंड ऑल, यहाँ पे कोई बफरिंग नहीं हो रही है, ठीक है। अच्छा, गिनी गणराज्य का राजदूत किसको बनाया गया है? अवतार सिंह को। अब मैं आपको राजदूतों की लिस्ट बता देती हूँ। गिनी गणराज्य जो है इसका गणराज्य का राजदूत किसको बनाया गया है? गिनी गणराज्य का राजदूत बनाया गया है किसको? तो अवतार सिंह को, है ना। गिनी गणराज्य का राजदूत किसको बनाया गया है? तो अवतार सिंह को गिनी गणराज्य का राजदूत बनाया गया है, ठीक है। चलो, अरे खत्म हो गया। चलिए, और कुछ इंपॉर्टेंट है? नहीं। Good morning Sunny ji, very good morning. बहुत लेट हो गए सनी आप। देखो जितने भी बच्चों में आपको बता देती हूँ, रोज सुबह सात बजे करंट अफेयर की क्लास होती है, शाम को सात बजे जी के जी एस, है ना। बिहार चैनल पर चाहे आप Bihar Civil Court की तैयारी कर रहे हो, चाहे मद्य निषेध की तैयारी कर रहे हो, चाहे BSSC CGL की तैयारी कर रहे हो, चाहे बीपीएससी की कर रहे हो, किसी की भी तैयारी कर रहे हो, रोज सुबह सात बजे करंट अफेयर, शाम को सात बजे जी के जी एस, इस दो टाइम को अपने दिमाग में ऐसे डालो और ऐसे लॉक कर लो, है ना, और चाबी कहीं फेंक दो, ठीक है, कि भाई इस टाइम पे तो लाइव आना है, चाहे कुछ हो जाए, दुनिया यहाँ की वहाँ हो जाए, इस टाइम पे तो हमको लाइव आना है, ठीक है। चलिए, तो इसी के साथ देखो, उम्मीद है आपको सेशन पसंद आया होगा। सेशन कैसा लगा जरूर बताइएगा। और, और पीडीएफ कहाँ मिल जाएगी? तो GK GS with Jyotsna ma'am, क्या है भैया, टेलीग्राम का ग्रुप है, लेकिन इसलिए नहीं ज्वाइन करना है कि अरे पीडीएफ आ जाएगी ले लेंगे, क्लास में बराबर आने के लिए ज्वाइन करना है, क्योंकि जो भी क्लास स्टार्ट होती है लिंक मैं यहाँ से फट से डाल देती हूँ, है ना, जो भी क्लास स्टार्ट होती है उसकी लिंक यहाँ पे फट से पड़ जाती है। तो GK GS with Jyotsna ma'am Telegram group है, ज्वाइन कर लेना। तो चलिए अभी के लिए बस इतना ही। जो भी पंडित है वेद पढ़ो, है ना, <laughs> हाँ, सही कह रहे हैं, सही कह रहे हो राहुल, जो भी पंडित है वेद पढ़ो, वेद पढ़ो, है ना। चलो चलिए, तो थैंक यू सो मच, आप सभी का बहुत बहुत आभार, आप इतनी देर तक सेशन में बने रहे। देखो डेली का एक गांठ बांध लो कि भाई सुबह सात बजे कुछ भी हो जाए, दुनिया यहाँ से वहां हो जाए, मुझे करंट अफेयर की क्लास में पहुंचना है, रोते गाते जगते, और शाम को सात बजे जीके जीएस में पहुंचना है, ठीक है। चलो, तो सभी को जो आपके आसपास भी होते हैं उनको भी बता दो। और आज सेल का आखिरी दिन है, ये भी सुन लो, किसी भी कोई भी कोर्स खरीदो, JYOT कोड का यूज करना, एक मोटा डिस्काउंट मिलेगा पचपन परसेंट, सोचो, और इससे भी ज़्यादा का पचपन परसेंट और इससे ज़्यादा का डिस्काउंट मिलेगा, और, और, और है ना, लगभग पचपन से अस्सी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, और साथ ही टेक्स्ट बुक का पास फ्री मिलेगा।
है ना। और आज आखिरी है, बारह ता-, सॉरी, बारह बजे से पहले पहले कोर्स को ले लीजिए, कोड यूज कर लीजिए। देखो वहाँ खोपचे में दिख रहा होगा ना J Y O T, J Y O T code दिख रहा होगा खोपचे में, उसका यूज कर लेना, ठीक है। तो चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका, तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए अभी के लिए बस इतना ही, बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए, जुड़े रहिए super coaching Bihar by Testbook YouTube channel के साथ। जय हिंद, जय Bharat, thank you so much.